नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे kotak mahindra bank के बारे में। जिस हिसाब से kotak mahindra bank में गिरावट चल रहा है, तो अभी इस वक्त हमें क्या करके चलना चाहिए, अभी बाय करना चाहिए या तो फिर वेट कर लेना चाहिए और थोड़ा करेक्शन का, इस वीडियो में हम बात करेंगे। और जिसके पोर्टफोलियो में kotak mahindra bank है तो उनको आगे के लिए क्या करके चलना चाहिए उसके बारे में भी बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, अगर आपने व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन नहीं किया तो आप यहाँ पे व्हाट्सअप ग्रुप में जरूर ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी सारा स्टॉक होता है जो कि मैं हमेशा इमीडिएटली चार्ट एनालाइज करके बता देता हूँ। तो उसी स्टेप में अगर हम कोई भी स्टॉक को एनालाइज करके लेते हैं तो एक अच्छा सा डिसेंट प्रॉफिट भी मिल सकता है। मैंने कुछ दिन पहले एक स्टॉक का भी एनालिसिस किया था, उस स्टॉक के बारे में मैं ज़रूर बताना चाहूँगा आपको। यहाँ पे देखिए, कुछ दिन पहले मैंने यहाँ पे दौलत के बारे में एनालाइज करके इस लेवल पे मैंने बताया था, इस लेवल पे बताया था। इस लेवल पे जिन्होंने लिया है तो उनको अभी भी एक डिसेंट सा प्रॉफिट हो रहा है। उसके बाद में मैंने ये लेवल दिया था, इस लेवल तक स्टॉक जाएगा बोल के थर्टी परसेंटेज का गेन है। तो अभी देखिए ये स्टॉक में ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंटेज का गेन आ चुका है। जिन लोग मेरे ग्रुप में ज्वाइन किए हुए हैं तो उनको अच्छा सा प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, तो आप भी जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अगर रिलैक्सो का वीडियो आपने नहीं देखा है जरूर जाके देख सकते हैं। उसके साथ में आईजीएल वगैरह के वीडियो है जो भी काफ़ी सारे स्टॉक है, तो उसका वीडियो का एनालिसिस जरूर आप जाके देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम देखेंगे आज के दिन में 3.4 परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है, स्टॉक में भारी गिरावट देखने को मिला है। उसके साथ में अगर आप देखेंगे आज के दिन में यहाँ पे 53% का डिलीवरी उठाया गया है और स्टॉक जो ट्रेडिंग हुआ है ना, बहुत एक वॉल्यूम के साथ में ट्रेडिंग हुआ है। ये एक मेजर सा बात है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे कोटक महिंद्रा में, मैंने भी तब जिस टाइम पे देख रहा था बहुत एक बड़ा वॉल्यूम के साथ में स्टॉक में करेक्शन हुआ है और गैप डाउन ओपनिंग हुआ है। देखिए यहाँ पे आप अगर नोटिस करेंगे तो यहाँ पे देखिए कितना बड़ा वॉल्यूम के साथ में करेक्शन देखने को मिला है, ठीक है। उसके साथ में गैप डाउन ओपनिंग भी हुआ है, तो यहाँ पे इस हिसाब से एक बड़ा करेक्शन देखने को मिला है। और यहाँ पे वन लाख वन करोड़ और नाइन्टी सेवन लाख क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है। यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है वन लाख सॉरी वन करोड़ और फोर लाख क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, जो कि फिफ्टी थ्री परसेंटेज का डिलीवरी है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे स्टॉक में अभी करना क्या है कंपनी में, अगर हम कंपनी का परफॉर्मेंस एक बार चेक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे कोटक महिंद्रा का एक बार परफॉर्मेंस जरूर चेक करते हैं, कंपनी में कुछ परफॉर्मेंस तो कुछ नहीं है। इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे यहाँ पे एक दिग्गज बैंक है जो कि 3,40,000 करोड़ का मार्केट कैप है। उस हिसाब से अगर हम बात करेंगे स्टॉक में, यहाँ पे तो डेट टू इक्विटी रेशियो देखना भी नहीं चाहिए क्योंकि ये तो बैंकिंग बिजनेस है। तो उसके साथ में स्टॉक का जो ऑल टाइम हाई की बात करेंगे यहाँ पे बाईस सौ तिरपन था, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है सत्रह सौ चौदह पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम यहाँ पे आके क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट में तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। यहाँ पे कंटिन्यूसली परफॉर्मेंस बढ़िया रहा है। 8600 करोड़ का अभी प्रॉफिट देखने को, जो रेवेन्यू देखने को मिला है। अगर लास्ट क्वार्टर में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे 8134 करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिला है। उसके साथ में यहाँ पे रेवेन्यू से और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे जो अदर इनकम होता है, क्योंकि यहाँ पे ब्रोकिंग बिजनेस भी होता है, उसके साथ में काफ़ी सारा अदर इनकम भी बैंकिंग सेक्टर में होता है। तो यहाँ पे 6537 करोड़ का अदर इनकम भी था। तो यहाँ पे भी अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे अदर इनकम 5500 करोड़ का अदर इनकम देखने को मिल रहा है, जो कि थोड़ा सा ड्रॉप हुआ है। तो यहाँ पे अगर नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे 3400 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था लास्ट दिसंबर के क्वार्टर में। तो इस हिसाब से लास्ट दिसंबर से इस दिसंबर में बहुत अच्छा सा परफॉर्मेंस देखने को मिला है। और कंटिन्यूसली अगर आप देखेंगे इस चीज़ का नेट प्रॉफिट में यहाँ पे 2000 करोड़ था, उसके बाद में 1900, उसके बाद में 2400, कंटिन्यूसली ग्रोथ हो रहा है। यहाँ पे अगर आप इस चीज़ का नोटिस करेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यूसली ग्रोथ दिखा रहा है। और उसके साथ में यहाँ पे अगर नेट प्रॉफिट अगर ईयरली की बात करेंगे, ईयरली भी एक बहुत बढ़िया सा ग्रोथ नजर आ रहा है। 2010 में यहाँ पे 1300 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला था नेट प्रॉफिट, अभी आके 10,700 करोड़ का नेट प्रॉफिट पहुंच चुका है। तो यहाँ पे 10 टाइम्स हो चुका है। तो इस हिसाब से बहुत बढ़िया सा ग्रोथ नजर आ रहा है। तो यहाँ पे अगर आप रिजर्व भी देखेंगे, रिजर्व में कंटिन्यूसली ग्रोइंग होते जा रहा है। तो यहाँ पे एट एट्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का रिजर्व भी कंपनी के पास में है, बैंक के पास में। उसके साथ में यहाँ पे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे इन्वेस्टर प्रमोटर के बारे में, प्रमोटर के पास में भी डिसेंट होल्डिंग है, जो कि 26% का प्रमोटर के पास में है। और बैंक को जो चला रहे हैं ना, तो ये जो बैंक है ना, ये इसके साथ में एच डी एफ सी हुआ, H D F C limited हुआ, H D F C bank हुआ, यहाँ पे क्या है प्रमोटर का होल्डिंग के साथ में एफ आई का होल्डिंग बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे क्या है, जब एफ आई स्टॉक का सेल करते हैं ना, वहाँ पे काफ़ी सारा गिरावट देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो वहाँ पे इस चीज़ के लिए तो यहाँ पे 42% का एफ आई के पास में होल्डिंग है, यहाँ पे डी आई के पास में 15% का होल्डिंग है और पब्लिक के पास में 16% का होल्डिंग है। तो इस हिसाब से होल्डिंग पैटर्न भी ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे ये स्टॉक में, यहाँ पे देखिए कंटिन्यूसली स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज को भी ब्रेक किया, यहाँ पे 100 डे का मूविंग एवरेज को भी ब्रेक किया, दोनों ब्रेक करके नीचे आ चुका है। तो इस हिसाब से अगर आप एक चीज़ का नोटिस करेंगे तो यहाँ पे आरएसआई देखिए, जो आरएसआई का लेवल है यहाँ पे 41 पे चल रहा है। तो इससे पहले भी इससे बड़ा गिरावट देखने को मिला है। और यहाँ पे आरएसआई देखिए, यहाँ पे आरएसआई तो 16 तक एक बार आ चुका था। यहाँ पे अगर आप देखेंगे 2018 में एक बार 22 तक आरएसआई आ चुका था। तो इसीलिए अभी इतना बड़ा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में अगर हम देखेंगे तो ये जो स्टॉक में आप अगर कोविड के टाइम पे ज़रूर आपने नोट किया होगा, वहाँ पे डेली एक टेन परसेंटेज का लोअर सर्किट देखने को मिल रहा था, जो कि H D F C bank में, रिलायंस में और ये सारे काफ़ी सारे हैं जो लार्ज कैप स्टॉक है। तो इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे कोविड के टाइम पे कितना बड़ा करेक्शन था, तो यहाँ पर अगर कोविड के टाइम पे हम देखेंगे ये स्टॉक में देखिए अराउंड 42% का करेक्शन था कोविड के टाइम पे, ठीक है। तो यहाँ पे अभी तक का कितना परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है वो चीज़ का भी हम नोटिस जरूर करेंगे, यहाँ पे मेजर करेंगे।
अभी देखेंगे, अभी अगर ऑल टाइम हाई से ये स्टॉक को अगर मेजर करेंगे यहाँ पे, अभी तक का जो करेक्शन देखने को मिला है ओनली 24 परसेंटेज का करेक्शन है। तो अगर 24 परसेंटेज करेक्शन पे आप अगर परेशान होकर स्टॉक को सेल करके निकल जाएंगे, ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। क्योंकि मैंने एक बार वीडियो भी बनाया था इस स्टॉक को बाई करने के लिए, इस सपोर्ट जोन पे मैंने बताया था कि ये स्टॉक को बाई करके चल सकते हैं, ठीक है। तो इसमें से बाई तो ज़रूर किए हैं लेकिन होल्ड नहीं कर पाए, ठीक है ना। तो अभी आज की डेट पे एक सवाल आया था हमारे ग्रुप में, मुझे उनका नाम नहीं बताऊंगा, तो भाई का मैसेज आया था कि ये स्टॉक में इतना बड़ा गिरावट हो रहा है और यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग हुआ, यहाँ पे काफ़ी सारा प्रॉब्लम हो सकता है, इसके लिए मैं स्टॉक में से निकल जा रहा हूँ, मेरे पास और पेशेंस नहीं है Stock Market में ये स्टॉक में बने रहने के लिए। भाई अगर इससे अगर आप बोलेंगे तो फिर कैसे होगा? Stock Market में जब आते हैं, मैं हमेशा बोलता हूँ किसी भी स्टॉक में आप इन्वेस्ट करते हैं उससे पहले आपको ज़रूर पता होगा कि स्टॉक में आप, आपको तो एटलीस्ट टाइम तो देना ही पड़ेगा। सिक्स मंथ्स तो मिनिमम कोई भी स्टॉक को आप बाई करते हैं सिक्स मंथ्स तो टाइम देना पड़ेगा। तो कभी भी हमें सिक्स मंथ्स वन ईयर के लिए अगर कोई भी स्टॉक में एंट्री करते हैं तो, तो टाइम तो देना ही पड़ेगा। अगर टाइम नहीं दे सकते हैं Stock Market से इतना बड़ा गेन कैसे लेंगे? हाँ, जब एंट्री किए थे जरूर एंट्री किए थे कि ये स्टॉक में सिक्स मंथ्स तो हम टाइम देंगे, सिक्स मंथ्स में हमें ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का गेन मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ आप जरूर सोच के एंट्री किया था। लेकिन जब स्टॉक में गिरावट देखने को मिला, काफ़ी दिन से स्टॉक कंसोलिडेशन में रहा, तो उसके बाद में आपका पेशेंस नहीं रहा, नाइन्टी फोर डेज में आप स्टॉक में से लॉस बुक करके निकल गए। तो ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स, ये सब Multibagger स्टॉक है। ये स्टॉक में आपको अगर डाउट होगा तो और किस कौन सा स्टॉक में आप पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं। यहाँ पे देखिए, आप अगर बात करेंगे ये स्टॉक के बारे में या मार्केट के आप देखिए, यहाँ पे H D F C bank, उसके बाद में आई सी आई सी आई बैंक आता है, उसके बाद में kotak mahindra bank आता है, ये दिग्गज बैंक है। ये तीनों बैंक अगर आपका पोर्टफोलियो में, फिर भी अगर आपको डाउट हो कैसे होगा? तो मेरे हिसाब से अगर आपका पोर्टफोलियो में है ये स्टॉक, आपको बिल्कुल पैनिक करने की जरूरत नहीं है। अगर हम वीकली चार्ट पे भी देखते हैं, देखिए वीकली चार्ट पे स्टॉक बिल्कुल वही हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज के पास में वीकली चार्ट पे आ चुका है। तो यहाँ पे देखिए स्टॉक कब कब ये इस, इस लेवल पे आया है। आप अगर एक चीज़ नोटिस करेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 2016 को इस लेवल पे आया था, फिर 2007 को एक बार इस लेवल पे आया था, फिर एक बार 2018 को एक बार आया था, उसके बाद में 2020 को इस लेवल पे आया था, उसके बाद में अभी इस लेवल पे आया है। तो मतलब हर एक साल में ऐसा ही मौका मिलता है, ऐसा ही मौका पे आपको एंट्री लेना है, ठीक है। तो ऐसा ही मौका पे आप एंट्री लेके फ़ायदा ले सकते हैं। और एक डाउट आपको मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, ये स्टॉक का टारगेट क्या होगा उस चीज़ का भी बात हम करेंगे, ठीक है। मैं अभी मूविंग एवरेज को यहाँ पे ये कर देता हूँ। फ्रेंड्स अगर आप एक चीज़ का नोटिस करेंगे तो यहाँ पे बिल्कुल आपको ज़रूर एक चीज़ पैटर्न नज़र आएगा। देखिए देखिए यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे एक कप विथ हैंडल पैटर्न बन रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप अगर देखें यहाँ से ब्रेकआउट लिया था, उसके बाद में कोविड के रीजन से नीचे आ गया, तो इसको हम वैलिड भी मान सकते हैं। इस बेस पे अगर हम देखेंगे ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का हमें प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, तो इस बेस पे यहाँ पे यहाँ से लेके अगर 2000 2000 लेवल तक अपना पोर्टफोलियो में लेके रखते हैं, 2070 का लेवल तक हमें 45 परसेंटेज का प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। और दूसरी बात है ये दिग्गज बैंक है, ऐसा स्टॉक में अगर अब हमारा पोर्टफोलियो में रहेगा तो हमें बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन जरूर रखना है, उसी बेसिस पे आपको स्टॉक को लेना है, ठीक है। डाइवर्सिफिकेशन अगर आप पोर्टफोलियो को नहीं रखेंगे आपको Stock Market में बहुत बड़ा लॉस हो सकता है फ्रेंड्स, ठीक है, ये एक जाहिर सी बात है। दूसरी बात है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को प्रेस करके रख लीजिए और वीडियो को आपका फ्रेंड सर्कल में भी फॉरवर्ड कीजिए। उनके पास में अगर ये बैंक रहेगा तो उनको पैनिक करने की जरूरत नहीं है। अभी के टाइम पे बिल्कुल इसका फ़ायदा उठाना चाहिए, स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेके चलना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। अगर आपने अभी तक ग्रुप में ज्वाइन नहीं किए तो आप मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको कुछ सवाल है या तो फिर आपको कुछ गाइडेंस चाहिए, आप मेरे साथ में व्हाट्सअप में पेड मेंबरशिप में भी ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।